सो, आज के इस वीडियो में आप लोग को Android फ़ोन के battery life को कैसे इंक्रीज़ किया जाता है वो भी अपने फ़ोन को रूट किए बिना ये बताऊंगा, जिससे आपके Android फ़ोन की battery ज़्यादा देर तक बैकअप देगी। So without wasting any more time let's get started. So video start करने से पहले मैं आप लोग को एक बात समझाना चाहता हूं कि अपनी फ़ोन की battery की लाइफ आप किसी भी तरह से इंक्रीज़ नहीं कर सकते हैं। So let me explain this to you that अगर आपका फ़ोन का battery प्रॉपर कंडीशन में है और आप उसे फुल चार्ज करने के बाद टू आवर्स यूज़ करते हैं और आप चाहते हैं कि मैं इसे इंक्रीज़ करके टू पॉइंट फाइव या थ्री आवर्स कर लूँ, तो ऐसा तभी हो सकता है जब आप अपनी battery कैपेसिटी को इंक्रीज़ कर देते हैं, जो कि अभी के Android फ़ोन पे पॉसिबल नहीं है, क्योंकि एग्जिस्टिंग battery कैपेसिटी से ज़्यादा आपके फ़ोन के हार्डवेयर के साथ सपोर्ट नहीं करेगा और अगर करता भी है तो वो सही तरीके से वर्क नहीं करेगा। तो Android फ़ोन की battery life इंक्रीज़ करने का एक ही तरीका है कि आप battery को इस तरह से कुछ यूज़ करें कि आपकी battery कम यूज़ हो या एफिशिएंट तरीके से यूज़ हो। सो, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है एंड then about section, वहाँ से बिल्ड नंबर पे कंसेक्यूटिव सेवन टाइम्स टैप करके डेवलपर ऑप्शन को एनेबल कर लेना है और फिर बैक आ जाना है मेन सेटिंग्स पेज पे और डेवलपर ऑप्शन को ओपन करके स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ और वहाँ आपको एक ऑप्शन दिखेगा फोर्स जी पी यू रेंडरिंग। इसे एनेबल करने के बाद जी पी यू आपके सी पी यू के वर्क को twenty to twenty five percent low कर देगा और आपका फ़ोन थोड़ा फास्ट भी हो जाएगा और फ़ोन हीट होना कम हो जाएगा, क्योंकि अब आपके फ़ोन में टू डी ग्राफिक्स यूज़ होंगे एप्लीकेशंस को रन करने के लिए, जो ऑब्वियसली कम battery ड्रेनेज करेगा। ये तो एक तरह का ट्विक था, बट मैं आप लोग को अब दो मेन प्रोसेस या ऐप के बारे में बताता हूँ जो आपको श्योर शॉट रिजल्ट देगा, जिसमें फर्स्ट ऐप है Greenify. मे बी आप शायद जानते होंगे इस ऐप के बारे में, बट बहुत सारे यूजर्स इसे इंस्टॉल करके ठीक तरीके से सेटअप नहीं कर पाते हैं, जिसकी वजह से उन्हें रिजल्ट नहीं दे पाता ये ऐप और यूजर्स को लगता है कि ये ऐप किसी काम का नहीं है। तो मैं आपको बता दूं कि ठीक तरीके से सेट करने के बाद ये ऐप से आपको रिजल्ट ज़रूर मिलेगा। तो सबसे पहले आपको इसे इंस्टॉल कर लेना है एंड then open करके नेक्स्ट पे टैप करना है और यहाँ आपको सेलेक्ट करना है कि आपका डिवाइस रूटेड है या नहीं। तो मैं यहाँ not rooted select करूँगा, बट अगर आपका फ़ोन रूटेड है तो आप इसे और भी फ्लुएंटली और इफेक्टिव तरीके से यूज़ कर सकते हैं। बट मैं यहाँ not rooted को सेलेक्ट करके नेक्स्ट पे टैप करता हूँ और स्क्रीन लॉक कंपेटिबिलिटी को एनेबल करके फिर नेक्स्ट पे टैप करता हूँ। उसके बाद आपको इस तीन सेटिंग्स और परमिशंस को ठीक तरीके से सेट करना है, जिसे सारे यूज़र्स ठीक तरीके से नहीं करते हैं। तो सबसे पहले आपको फर्स्ट ऑप्शन के वेरीफाई बटन पे टैप करके अपने फ़ोन के सेटिंग से सिक्योरिटी ऑप्शन में जाकर power button instantly lock device को डिसेबल कर देना है और उसके बाद ऑटोमेटिकली लॉक को फाइव सेकेंड आफ्टर स्लिप पे सेट करना है। और लास्ट ऑप्शन को एनेबल करने के लिए आपको अपने एक्सेसिबिलिटी ऑप्शन को ओपन करके Greenify ऐप के सर्विसेज को ऑन कर देना है और वापस आ जाना है Greenify ऐप में और नेक्स्ट नेक्स्ट करके ऐप को पूरी तरह से ओपन कर लेना है और ओपन करके इस प्लस के आइकन पे टैप करना है और स्क्रॉल करके शो मोर ऐप्स पे टैप करके सारे थर्ड पार्टी ऐप्स या डाउनलोडेड ऐप्स को सेलेक्ट कर लेना है, एक्सेप्ट उन ऐप्स के जिनसे आपको फ़ोन लॉक या स्क्रीन ऑफ होने के बाद भी नोटिफिकेशन चाहिए, लाइक व्हाट्सअप, फेसबुक, जीमेल या इंस्टाग्राम। उसके बाद इस साइन के ऑप्शन पे टैप कर देना है। और अब जब भी आप अपना फ़ोन यूज़ करने के बाद लॉक करते हैं तो ये ऐप आपके बैकग्राउंड में चल रहे सारे battery ड्रेनिंग ऐप्स को पूरी तरह से स्टॉप कर देगा जब तक आप उसे दोबारा यूज़ ना करना स्टार्ट करें। इस प्रोसेस से आपके फ़ोन की जो एक्स्ट्रा battery ड्रेनेज होती है वो पूरी तरह से बैन या स्टॉप हो जाएगा, जिससे आपका battery life डायरेक्टली इंक्रीज हो जाएगा। और जो लास्ट ट्विक या प्रोसेस है वो भी एक ऐप से पॉसिबल है। बट मैं आपको एक और बात बता देना चाहता हूँ कि अगर आप अपने battery मैनेजर में चेक करते हैं कि कौन सी चीज़ आपकी battery ज़्यादा यूज़ कर रही है तो वहाँ आपको डायरेक्टली शो करेगा screen on time. But Pixoff app को इंस्टॉल करके इसके फिल्टर्स को एनेबल कर देते हो तो ये ऐप आपके स्क्रीन के फिफ्टी परसेंट पिक्सल्स को ऑफ कर देगा, जिससे आपकी स्क्रीन की क्वालिटी थोड़ी लो हो जाएगी। बट स्क्रीन ऑन टाइम से जो मेजर battery ड्रेनेज हो रही थी वो अब हाफ हो जाएगी, क्योंकि आपने अपने स्क्रीन के जो पिक्सल्स थे उनमें से आधी या फिफ्टी परसेंट पिक्सल्स को ऑफ कर दिया है। ये ऐप आपके लिए तब यूज़फुल हो सकता है जब आपके फ़ोन की battery लो हो या फिफ्टीन या ट्वेंटी परसेंट हो, तो उस समय इस फिल्टर को एनेबल करके आप उस फिफ्टीन या ट्वेंटी परसेंट battery से ट्वेंटी फाइव या थर्टी परसेंट battery बैकअप जितना टाइम या यूजेस ले सकते हैं। So that's been it guys for today. I hope के ट्विक्स या ऐप्स आपके फ़ोन के battery life इंक्रीज करने में काफ़ी हेल्पफुल साबित हो। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें, इस वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप बहुत सारे ऐसे ही इंटरेस्टिंग या यूजफुल वीडियो जो मैं अपने चैनल पे पर डे पोस्ट करता रहता हूँ उन्हें मिस कर रहे हैं। And I will see you guys in the next one.